सब्सक्राइब कीजिए moms magic tasty food channel को, साथ में बेल आइकन भी दबाइए मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey, mom's magic tasty food में आपका स्वागत करती हूँ।
आज हम बनाएँगे मटर पनीर, जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही टेस्टी होता है और ये अलग अलग तरीकों से बनाया जाता है। और जितने भी तरीके से आप इसे बनाएँगे, खाने में बहुत ही डिलीशियस लगता है, क्योंकि मटर पनीर का कॉम्बिनेशन ही बहुत ही डिलीशियस है। तो आज हम इसे अपने तरीके से बनाएँगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। मटर पनीर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है 200 ग्राम पनीर, मीडियम साइज़ के दो बड़े कटे हुए टमाटर, मीडियम साइज़ के दो कटे हुए प्याज 250 ग्राम फ्रेश मटर, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, दो बड़े चम्मच रिफाइंड ऑयल, चार से पाँच लहसुन की कली, तीन से चार हरी मिर्च, दो अदरक का टुकड़ा, नमक स्वाद के अनुसार, एक बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो चलिए मटर पनीर बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले एक पैन ले लेंगे और इसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे। अब हम इसे गर्म होने देंगे। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें पनीर को फ्राई करेंगे। आपको तेल गर्म होने के बाद पनीर को मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना है। यहाँ पे हमें पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, सिर्फ इसे हल्का सा सौते करना है। अगर आप चाहें तो पनीर को बिना फ्राई किए भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमारा पनीर हल्का फ्राई हो चुका है। अगर हम इसे ज़्यादा फ्राई करेंगे तो हमारा पनीर हार्ड हो जाएगा। तो हमें बस पनीर को बिल्कुल इतना ही फ्राई करना है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पे पनीर को सौटे करने से इस मटर पनीर के रेसिपी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। ये देखिए हमारा पनीर अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। तो हम इसे साइड में रख देंगे। तो अब हम फिर से एक कढ़ाई ले लेंगे और इसमें एक चम्मच तेल ऐड करेंगे। हमारा तेल गर्म हो चुका है। तो हम इसमें मीडियम साइज़ के दो कटे हुए प्याज ऐड करेंगे और इस प्याज को चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे। यहाँ पे हमें इस प्याज को ज़्यादा भुनना नहीं है, सिर्फ हल्का सॉफ्ट करना है। तो अब हम इसमें चार से पाँच लहसुन की कली ऐड करेंगे और साथ ही में दो बड़े अदरक का टुकड़ा और साथ ही में तीन से चार हरी मिर्च। मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं और इन सभी को चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर और इसे भी चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे। टमाटर को भी हमें प्याज की तरह हल्का सौटे करना है। ये जल्दी से पक जाए और थोड़ा सॉफ्ट हो जाए, इसलिए हम इसमें हल्का सा थोड़ा नमक ऐड करेंगे और इन सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसे पकने के लिए पाँच मिनट ढककर छोड़ देंगे। अब हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारा प्याज टमाटर अच्छी तरह से पक चुका है।
तो चलिए इसे एक मिक्सर जार में निकाल लेते हैं और इसे थोड़ा ठंडा होने देते हैं। फिर हम इसकी प्यूरी बनाएँगे। यहाँ पे आप प्याज टमाटर को कच्चा पीस के भी बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इस तरीके से इसे भून के बनाएँगे तो इसका टेस्ट एकदम रेस्टोरेंट स्टाइल हो जाता है। तो आप बिल्कुल इसी तरह से बनाइए एकदम। अब पाँच मिनट बाद हम इस मिक्सचर जार का ढक्कन लगा देंगे और इस मिक्सचर को एक प्यूरी में कन्वर्ट कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी मटर पनीर की प्यूरी बनकर बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब हम इसी से प्रिपेयर करेंगे जो हमारी मटर पनीर की ग्रेवी है। अब हम एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे और उसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करेंगे। और अब हम जीरे को अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब हमारा जीरा अच्छी तरह से भून चुका है तो अब हम इसमें जो हमारी पिसी हुई प्यूरी है इसे ऐड करेंगे और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे। यहाँ पे मैंने मटर पनीर में तेल का यूज़ कम किया है, अगर आप ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से भून चुकी है। आपको भी बिल्कुल इसी तरह से ग्रेवी को तेल अलग होने तक भून लेना है। तो हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और हम इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब हम इसी मसाले में मटर को ऐड करेंगे और इन मसालों को अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर ली है, अगर आप चाहें तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। अब हम इन मसालों को भूनने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेंगे। हल्का पानी ऐड करने से हमारा मसाला जलेगा भी नहीं और अच्छी तरह से भून भी जाएगा। और इसे ढककर पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारे मसाले अच्छी तरह से भून चुके हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे चलाते हुए अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमारी ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी लग रही है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने इस मटर पनीर में ज़्यादा चीज़ों का यूज़ नहीं किया है, क्योंकि अगर हम इसमें ज़्यादा चीज़ों का यूज़ करेंगे तो मटर पनीर और शाही पनीर में कुछ फ़र्क ही नहीं रह जाएगा। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। नमक हमने पहले भी ऐड किया है, इसलिए हम नमक थोड़ा सा ही ऐड करेंगे और इस ग्रेवी को पाँच मिनट ढककर पका लेंगे। अब हमारे पाँच मिनट हो चुके हैं और हमारी ग्रेवी अच्छी तरह से उबल चुकी है। तो अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे और साथ ही में एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे। हाथों से क्रश करके ऐड करने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और साथ ही में फ्राई किए पनीर भी ऐड करेंगे।
और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पनीर ऐड करने के बाद हमें इस ग्रेवी में एक उबाल आने देना है ताकि पनीर सारे मसाले को अच्छी तरह से एब्जॉर्ब कर सके। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे। इस मटर पनीर की रेसिपी को मैंने घरेलू मसाले, यानी कि जो मसाले घर पर अवेलेबल होते हैं, उसी से मैंने बनाया है। और ये इतनी सिंपल रेसिपी है, इसे घर पे कोई भी बना सकता है। और पाँच मिनट ढककर और पकाएँगे। अब हमारा मटर पनीर बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है, एकदम बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने इस देसी मटर पनीर में कोई भी काजू, दही, क्रीम या बटर का यूज़ नहीं किया है। फिर भी ये मटर पनीर इतनी डिलीशियस बनी है। अगर आप इसे एक बार बनाएँगे तो आप इसे बार बार खाने के लिए बनाएँगे। और अगर आप इसे कोई हलवाई, ढाबा या रेस्टोरेंट से कंपेयर करेंगे तो आपको यही रेसिपी सबसे बेस्ट लगेगी। तो आप इस रेसिपी को नान, पूरी पराठा, जीरा राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।